नमस्कार दोस्तों, voter id को ट्रांसफ़र करने के लिए सबसे पहले आप सर्च कर लीजिए voters ECI. Okay, voters ECI search करने के बाद आपको यहाँ वेबसाइट मिलेगी voters dot E C I dot G O V dot in. आप इसे ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपको सबसे पहले लॉगिन कर लेना है। अगर आपका अकाउंट बना है, अकाउंट नहीं है तो आप साइन अप पे क्लिक करके अकाउंट बना लीजिए। अकाउंट बनाने की प्रोसेस का वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो मैं लॉगिन कर लेता हूँ। ओके, लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ आपको फॉर्म आठ का एक ऑप्शन दिखाई देता है। ओके, शिफ्टिंग रेजिडेंस करेक्शन इस टाइप का, तो आपको फिल फॉर्म आठ का जो बटन है आप इस पर क्लिक कर लीजिए। आपसे ये पूछा जाएगा कि आप फॉर्म किसके लिए अप्लाई कर रहे हैं, सेल्फ या अदर। ठीक है, तो आप अदर ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए। सेल्फ आप सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने प्रोफाइल में एपिक नंबर डाल रखे हैं तो आप सेल्फ सेलेक्ट करिए, नहीं तो अदर से भी आपका काम हो जाएगा। तो मैं अदर ही सेलेक्ट करता हूँ। ओके, आपको वो पहचान पत्र संख्या यहाँ फिल करनी है जिसे आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, तो मैं वो पहचान पत्र संख्या यहाँ फिल कर देता हूँ। पहचान पत्र संख्या फिल करने के बाद आपको सबमिट बटन पे क्लिक करना है। यहाँ क्या होगा, आपको एक स्क्रीन दिखाई देगी जहाँ मतदाता का नाम, पार्ट नंबर, सीरियल नंबर सभी चीज़ें दिखाई देगी। तो आप क्या करेंगे, ओके के बटन पे क्लिक कर देंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद आपको again part number, serial number दिखाई देगा। एप्लीकेशन फॉर पूछा जाएगा कि आप किसके लिए एप्लीकेशन लगाना चाहते हैं। तो आपको जो पहला ऑप्शन है Shifting of Residence, वो सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करते ही आपको फिर से दो ऑप्शन दिखाई देते हैं कि आप उसी सेम विधानसभा, सेम असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं या दूसरी में। तो अगर आप दूसरी विधानसभा में या दूसरे ज़िले में, state में अगर दूसरी जगह ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आउटसाइड असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी का ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं। आपके सेलेक्ट करने के बाद आप ओके पे क्लिक करेंगे। यहाँ आपको क्या होगा, ए बी सी डी और ई, ये सारे के सारे स्टेप्स कंप्लीट करने होंगे। ओके, सबसे पहले आपको state, state का और डिस्ट्रिक्ट का डिटेल्स देनी होगी, फिर बेसिक डिटेल्स, फॉर्म किस लिए फिलअप कर रही हैं, डिक्लेरेशन और सबमिशन। अब आपको यहाँ राइट साइड में लैंग्वेज का ऑप्शन है। अगर आप Hindi सेलेक्ट करेंगे तो पूरा फॉर्म आपको Hindi में दिखाई देगा। अगर आप कोई और लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे तो आपको पूरा फॉर्म उसी में दिखाई देगा। तो मैं Hindi या इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, तो ये सेलेक्ट करने के बाद क्या होगा, सबसे पहला जो सेक्शन है हमारा उसकी डिटेल्स हम फिल कर देते हैं।
इसमें देखिए आप सबसे पहले हमें वहाँ का state सेलेक्ट करना है जहाँ हम ट्रांसफ़र कर रहे हैं। ओके, मान लीजिए हम राजस्थान में ट्रांसफ़र कर रहे हैं अपना वोट, तो राजस्थान सेलेक्ट करेंगे। डिस्ट्रिक्ट आप सेलेक्ट कर लीजिए, इसमें से कोई भी, मैं सैंपल के तौर पे एक डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद एसी नंबर यहाँ दिखाई देता है, नंबर से आपको पता नहीं चलेगा तो आप नेक्स्ट जो कॉलम है यहाँ से आप किसी भी एक जिस एसी में आपको ट्रांसफ़र करवाना है आपको अपनी एसी सेलेक्ट कर लेनी है, उसका नंबर यहाँ दिखाई देगा। ओके, state, डिस्ट्रिक्ट और एसी यानी असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी यानी विधानसभा क्षेत्र आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है और फिर नेक्स्ट क्लिक करना है। देखिए जैसे हम नेक्स्ट करेंगे यहाँ पहला जो ऑप्शन है वो टिक हो चुका है, हमारी एक सूचना फिलअप हो चुकी है। बी के अंदर हम क्या करेंगे, अगर आपका आधार नंबर प्रोवाइड नहीं किया हुआ तो आप आधार नंबर को सेलेक्ट करेंगे और अपना आधार नंबर यहाँ फिल कर देंगे, लेकिन मैंने ऑलरेडी आधार दे रखा है तो यहाँ कुछ नहीं करेंगे, हम केवल नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही देखिए हमारी डिटेल्स बी भी कंप्लीट हो चुकी है। अब हमें सी सेक्शन की पूरी डिटेल्स फिल करनी है। ये हमने सेलेक्ट कर दिया है कि हम हमारा वोट शिफ्ट करवाना चाहते हैं। ओके, अब सी सेक्शन के अंदर थोड़ा सा नीचे की साइड में आपको एप्लीकेशन फॉर Shifting Residence यहाँ सूचना पूछी जाती है आपके पते से संबंधित। तो आपको जो नया पता है जहाँ पे अब आप निवास कर रहे हैं वहाँ की सूचना आपको फिल करनी है। घर संख्या जहाँ आप नया ट्रांसफ़र करवा रहे हैं। ओके, तो घर संख्या वही होती है जहाँ मान लीजिए शादी के बाद आप जा रहे हैं तो आपके हस्बैंड का जो घर संख्या voter id में है वही, या फिर आप वोटर लिस्ट चेक कर लीजिए वहाँ की, तो वहाँ आप जिस घर में निवास कर रहे हैं वहाँ का घर संख्या आपको यहाँ फिल कर लेना है। अब स्ट्रीट एरिया यानी अगर आप किसी गली मोहल्ले की डिटेल आपको यहाँ लिखनी होगी, जैसे आपकी कॉलोनी कुछ भी है या नियर वाटर टैंक। ओके, तो इस टाइप से आपके जो भी गांव के अंदर आपका जो गली मोहल्ला है वो आपको यहाँ फिल करना है। जैसे Hindi में बताऊँ तो कुछ लोग कहते हैं नियर टेम्पल, नियर स्कूल, है ना, या फिर कोई कॉलोनी का नाम है आरसीपी कॉलोनी, तो वो यहाँ आप फिल कर देंगे। अब Hindi में ऑटोमेटिक ट्रांसलेट होता रहता है, आपको अगर ठीक करना हो तो यहाँ कीबोर्ड का बटन है, तो आप यहाँ कीबोर्ड पे क्लिक करके आप इसे करेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद अपने गांव का नाम फिल कर दीजिए। मैं यहाँ सैंपल के तौर पे फिल कर देता हूँ जयपुर। ओके, ये कोई एक्चुअल डेटा नहीं है, मैं बस सैंपल ले रहा हूँ, तो जयपुर सेलेक्ट कर दिया मैंने गांव का नाम। अब इसके बाद हमें अपने पोस्ट ऑफिस का पता यहाँ फिल करना है कि आपकी जो डाक है वो पोस्ट ऑफिस आपके गांव में है या पास के गांव में, जहाँ भी आपका नज़दीक पोस्ट ऑफिस है वो यहाँ फिल करना होता है आपको। कि मैंने फिल कर दिया जयपुर। अब आपके पोस्ट ऑफिस का पिन कोड, यहाँ सिक्स डिजिट का पिन कोड फिल करना है। अगर पिन कोड गलत होगा तो नीचे रेड मार्क का नाम रहेगा। ओके, थ्री फोर फाइव सिक्स, ये मैंने पिन कोड फिल कर दिया। अब आपको अपनी तहसील, कुछ जगह इसे तालुका या मंडल कहते हैं, तो वो आपको यहाँ फिल करनी है। अपने तहसील का नाम फिल कर दीजिए।
इसके बाद नीचे आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेनी है। ओके, डिस्ट्रिक्ट का केवल वही नाम आएगा जहां आप वोट ट्रांसफ़र कर रहे हैं, क्योंकि ये सूचना हम ऊपर फिलअप कर चुके हैं। अब हमने जो वर्तमान पता फिलअप किया है उसके डॉक्यूमेंट भी हमें प्रोवाइड करने होंगे। तो यहाँ देखिए आपको सेलेक्ट डॉक्यूमेंट का ऑप्शन है। ओके, तो मैं जैसे ही आप सेलेक्ट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ लिस्ट मिल जाएगी आप क्या डॉक्यूमेंट प्रोवाइड कर रहे हैं। जैसे आधार कार्ड है तो हम आधार कार्ड सेलेक्ट कर देंगे। मान लीजिए कोई और डॉक्यूमेंट है, जैसे आपके पास राशन कार्ड है, तो आप क्या करेंगे, एनी अदर डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करेंगे, यहाँ टाइप कर देंगे क्या डॉक्यूमेंट प्रोवाइड कर रहे हैं और चूज़ फाइल पे क्लिक करके अटैच कर देंगे। जैसे मेरे पास आधार कार्ड है तो मैं क्या करूँगा, आधार कार्ड सेलेक्ट करूँगा, चूज़ फाइल पे क्लिक करेंगे, आधार कार्ड की पीडीएफ फ़ोटो यहाँ से ओपन करके अटैच कर देंगे। यहाँ देखिए आप दो एम बी से साइज ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, आप G P, J P G, J P E G, P N G या पी डी एफ फॉर्मेट आप यहाँ अटैच कर सकते हैं। हम जैसे ही नेक्स्ट करेंगे ये सी जो सेक्शन है वो हमारा कंप्लीट हो जाएगा। ये देखिए सबमिशन फॉर एप्लीकेशन हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब डी में डिक्लेरेशन है, यहाँ केवल हमें उस स्थान का नाम फिल करना है कि जहाँ से हम फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं। ओके, जैसे मैं जयपुर से अप्लाई कर रहा हूँ तो मैंने जयपुर टाइप कर दिया। अब इसे नेक्स्ट करेंगे, हमारे डी सेक्शन भी कंप्लीट हो चुका है। अब सबमिशन करना है। सबमिशन में क्या है, आपको पूरी सूचना आपको पहले से फिलअप मिलेगी, नाम, रिलेटिव नेम। ओके, तो इसको हमें कुछ भी चेंज नहीं करना है, हम केवल यहाँ कैप्चा फिल करेंगे। यहाँ नीचे कैप्चा फिल करने के बाद कैप्चा फिल करने के बाद प्रीव्यू एंड सबमिट बटन पे क्लिक कीजिए, आपको पूरा फॉर्म ओपन हो जाएगा। चेक कर लीजिए पूरा फॉर्म ठीक है या नहीं। चेक करने के बाद आप नीचे ही नीचे आपको दो बटन दिखाई देंगे, कीप एडिटिंग या सबमिट। अगर कोई मिस्टेक आपको लगती है तो आप कीप एडिटिंग पे जाके उसे ठीक कर सकते हैं, नहीं तो आप फॉर्म क्या करेंगे, डायरेक्ट सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप सबमिट करेंगे आपको एक रेफरेंस नंबर मिल जाता है जिसे आप नोट करके रखिए, ताकि जब भी आपको फॉर्म ट्रैक करना हो आप उससे ट्रैक कर पाएंगे आपका फॉर्म बीएलओ को अलॉट हो गया नहीं या वेरीफाई हो चुका है या नहीं, ये सारा स्टेटस आप उस नंबर से ट्रैक कर पाएंगे। तो आशा करते हैं आप इस तरीके से अपना वोट शिफ्ट कर पाएंगे। अगर आपको वोट शिफ्टिंग में प्रॉब्लम हो रही है, आप नहीं कर पा रहे हैं, तो आप हमारी हेल्प भी ले सकते हैं। हम आपकी हेल्प करेंगे वोट को ट्रांसफ़र करने के लिए जो भी आपको सूचना चाहिए। तो इसके लिए आपको व्हाट्सएप नंबर प्रोवाइड किया गया है, आप जस्ट व्हाट्सएप कीजिए, जो भी आपको प्रॉब्लम है तो आपको उसके बारे में बता दिया जाएगा। आशा करते हैं इस वीडियो को देख के आपको कुछ हेल्प मिली होगी। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, देखते रहें आपका अपना favourite channel election guide. Bye bye.